अब रोख से मुट्टी साधरन बेखती को कैसे मेरे जैसे बेखती को तुलसी दाजी ने बहुत अच्छा उपाई बताया बिगरी जनम अनेक की सुधरे अब ही आज होय राम का नाम लो तुलसी तज कुसमाज अनेकों जम से बात बिगरती गई तुलसी दाजी कहते हैं आज ही और आज ही पांच गंटे वातने अब ही तुम्हारी सारी बिगरी ही बात शुलश जाएगी सुधर जाएगी क्या है एक बिधी एक निशेद राम जी का होका राम का नाम लो ये बिधी कुसमाज का त्याग कर दो निशेद फिर कहा एक जमानत लेली तुलसीदाजिन दोहा वली, सत्य बचन, आधिनता, परती मातु समान, इतने पर हरी ना मिले तुलसीदाज जमान, जमानत देते हैं न, तुलसीदाज जमानत दे दी, सत्य वचन शुब्यवस्थी गमारू डंग्षनी सत्य आधिनता इश्वर धर्म गुरु का आधिन माता पिता इश्वर धर्म गुरु इश्वर अप्रण धान जिसको कहते हैं नियम में परति मातु समान ब्रह्म चरी तीन सत्य वचन आधिनता इश्वर के शर्णागति राम का नाम लोग परति मातु समान ब्रह्म चरी मर्यादा में अपनी पत्नी तक्सिमित रहो इतने पर हर उना मिलें तुलसी दाज किते हैं जमानत लेता हूं तुलसी दाज जमानत लेते हैं फिर क्या है राम जी थोड़े उस जमानत को इश्वर कृपा एक चरण अपने हाथ में है या ना इश्वर कृपा मनुश्चरीर मिल गया अनकूल परिस्थिती मिल गई भगवान के भजन के अनकूल हाथ पहुँए सब ठीक है परिवार के व्यक्ति भी अकोई महापुरुस का संग हो गया इतने इश्वर कृपा हो गई बेदाजी शास्त्र को बताने वाले महापुरुस मिल गए इश्वर कृपा, शास्त्र कृपा, गुरु कृपा अब आत्म कृपा के बिना ताम दुख जाएगा कौन सी कृपा में कमी है उनसे द्धन करना चाहिए इश्वर की कृपा में कभी कमी होती नहीं गुरू की में कमी नहीं होती आत्मक्रिपा से क्योंकि आत्मक्रिपा का मतलब क्या है कि मोक्ष हमारा लक्ष है कि कौन निर्धारित करेगा हम करेंगे उसके माल पर हम चलेंगे ठीक है हमारे पास जो खमता है उसका प्रयोग करें उसका अहंकार न करें और बाकि जो खमता नहीं है तो भोग जब हमको मिलता है तो मौक्ष भी हम ही को मिलेगा भोग के लिए हम जब प्रयास करते हैं तो मौक्ष के लिए भी हम ही को प्रयास करना परेगा ठीक हो गया